हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको वाइट लेबल सर्विस के बारे में बताने चाह रहा हूँ। तो अगर आप CRYPTO के अंदर, FOREX के अंदर या इंडियन मार्केट के अंदर ALGO TRADE करवाना चाहते हैं अब, लोगों को, तो आप वाइट लेबल ले सकते हैं। एंड एक ऑप्शन हमने रीसेल का भी निकाला, आप रीसेल कर सकते हैं, साथ के साथ आप अपने यूज़र को भी मैनेज कर सकते हैं। दूसरा, आप डेलीकेट होस्टिंग लेके पूरा सर्वर ही मैनेज कर सकते हैं। तो तीन तरीके के हमने प्लान निकाले। आप NEXTLEVLEBOT की तरह अलग-अलग, अ, मतलब यूज़र को ट्रेडिंग करा सकते हैं। अभी के लिए हमने जो ऐड करा है इसके अंदर, वो सर्विस में जो ऐड करा है मैं आपको बता दूं। पहले तो हमने काइट ऐड करा है कि काइट एपीआई के साथ आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, ज़ेरोधा के साथ ALGO TRADING करवा सकते हैं। फिर हमने फिनवेशिया ऐड करा है कि फिनवेशिया के साथ आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। आ, वैसे फिनवेशिया को जो लेटेस्ट नेम है वो शून्य के नाम से बोला जाता है। एंड तीसरा हमने इसके अंदर पेपर ट्रेडिंग का ऑप्शन रखा है, TRADINGVIEW डाटा से आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं, तो आपके यूज़र कर सकते हैं। चौथा इसके अंदर कॉपी ट्रेडिंग का feature तो है ही, वो कॉमन feature है। सपोज मानो आपके यूज़र के काइट, जो आपका काइट का यूज़र है उसके पास पांच एपीआई है, वो चाहता है कि मैं एक ऑर्डर डालूँ और पांचों एपीआई में ऑर्डर पहुंच जाए, तो वो फैसिलिटी हमने इसके अंदर पहले से ऐड कर रखी है। तो ये चार feature मैंने आपको बता दिए। चार्टिंग से भी इसको मैंने ऐड कर दिया है कि अगर अब वो, अ, सामने वाला यूज़र फिनवेशिया या, या काइट पे काम कर रहा है और चार्टिंग से ऑर्डर लगाना चाह रहा है, TRADINGVIEW से नहीं लगाना चाह रहा, तो वो चार्टिंग से भी ऑर्डर लगा सकता है। अच्छा, FOREX के लिए इसके अंदर मैंने M T four, M T five add कर रखा है। वो टेम्परेली है, उसको अभी ऐड नहीं मानना आप, जब तक चल रहा है आप चला सकते हो, क्योंकि उसके अंदर आपको कोई एपीआई क्रिएट थर्ड पार्टी नहीं लेनी पड़ती, आपको टास्क बार में से एपीआई निकालनी पड़ती है और आप ईजिली, बहुत परफेक्ट चीज़ है जो M T four, M T five की चल रही है। तो जब तक वो चल रही है आप चला सकते हो, पर टेम्परेली मैंने बता दिया, पूरी डिटेल मैं आपको बाद में दे दूंगा। और मेटा क्लाउड भी ऐड कर रखा है परमानेंटली, अगर आप चाहते हो कि भाई मेटा क्लाउड से FOREX पे ट्रेडिंग हो जाए तो M T four, M T five के जितने भी FOREX ब्रोकर है सारे सपोर्ट करेंगे, मेटा क्लाउड को भी और M T four, M T five को भी। जो ज़्यादा डिटेल है मैं आपको बाद में दे दूंगा। अच्छा, मैं बता दूं आपको, ये कुछ इस तरह की आपकी साइट दिखेगी। बाय डिफ़ॉल्ट हम एक लैंडिंग पेज दे रहे हैं जिसके अंदर आपका लोगो चेंज हो जाएगा, नाम चेंज हो जाएगा और थोड़ा सा कंटेंट चेंज हो जाएगा। बट मैं रिकमेंडेशन करूंगा कि आप अपने लिए पर्सनल एक लैंडिंग पेज बनवा लीजिए। मार्केट में जाइए, किसी से भी बोलिए कि मेरे को एक लैंडिंग पेज बना के दे दे, आपको लैंडिंग पेज वर्डप्रेस पे या किसी चीज़ पे बना के दे देगा। अगर आपसे नहीं बन रहा तो तीन हज़ार रुपये लगेंगे, मैं लैंडिंग पेज आपको बनवा के दे दूंगा, ठीक है। उसको आपको पर्सनल होस्ट, अपनी होस्टिंग पे होस्ट करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको एक होस्टिंग भी लेनी पड़ेगी जिससे लैंडिंग पेज पे आपके यूज़र आए और वो अपने हिसाब से डिटेल देख ले। तो कस्टमाइज पेज बनाओगे तो आप अपने हिसाब से चीज़ें डलवा सकते हो अपने, और इधर क्या है कि थोड़ी सी लिमिटेशन हो जाएगी। तो एज ए स्टार्टअप कर रहे हो तो आप इस लैंडिंग पेज के साथ जाइए। अगर आपको लगता है कि भाई मेरे को कुछ अलग करवाना है तो तीन हज़ार रुपये खर्च करिए, या आप खुद कोडर हो या किसी और कोडर से सस्ते में बनता है, महंगे में बनता है, जैसे भी आपको लगता है एक लैंडिंग पेज बनवा लीजिए।
लैंडिंग पेज बनवाने के बाद अभी आप इस वेबसाइट पे आओगे नेक्स्ट लेवल एल्गो, तो यहाँ पर आके आपको डेमो दिख जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट इसमें एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड है, उसे आप लॉगिन करोगे तो आपको अंदर की सारी चीज़ें दिख जाएगी कि एपीआई कैसे ऐड होती है, ट्रेड वगैरह कैसे होती है, और मुझे कॉल कर सकते हैं, फिर मैं ज़्यादा जानकारी दे दूंगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक दूसरा डोमेन भी ऐड कर रखा है, अगर आप देखोगे नेक्स्ट लेवल डेमो, तो इस तरीके से आपका भी एक डोमेन होगा एक्स वाई जेड जो भी आपका डोमेन है, तो इस तरीके से आपकी भी साइट खुलेगी। तो दो डोमेन पे चल रही है। अच्छा, इस सर्विस का जो चार्ज मैंने रखा है, देखो जितने भी एल्गो प्रोवाइडर हैं या वाइट लेवल प्रोवाइडर हैं, उन सबसे मैं I think मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत चीप सर्विस देने वाला हूँ। एंड uh, औरों की तरह ये भी नहीं करूँगा कि प्राइस रिवील ना करूँ। कई लोग क्या होते हैं कि सर्विस तो देते, प्राइस रिवील नहीं करते, जब जाते हो तो वो बार्गेनिंग करते हैं, किसी के लिए कोई प्राइस है, किसी के लिए कोई प्राइस है, तो माथा देख के तिलक करते हैं, किसी को ज़्यादा में बेच दिया, किसी को कम में बेच दिया, पर यहाँ सबके लिए एक ही प्राइस होगा। तो अगर आप वाइट लेवल लेते हो जिसके अंदर आप जो मैं अप्रोक्स मान के चल रहा हूँ पचास से सौ यूज़र मैनेज कर पाओगे, ठीक है जी, तो उसके अंदर आपको बारह हज़ार रुपये देने, बारह हज़ार रुपये में जीएसटी इंक्लूड है, आपको एक्स्ट्रा जीएसटी नहीं देनी है। तो बारह हज़ार रुपये में अगर आप चाहोगे तो अठारह परसेंट आपको रिटर्न भी मिल जाएगा अगर आप जीएसटी इनपुट लेते हैं। अगर आपके पास जीएसटी जीएसटी रजिस्टर्ड है आप, तो आपको वो उसमें से भी अठारह परसेंट वापस मिल जाएगा। तो एक महीने का चार्ज मैंने आपको बारह बारह हज़ार रुपये बताया। इसके लिए आपके पास एक डोमेन होना चाहिए अपना पर्सनल। अगर आपके पास अपना डोमेन है तो आपके डोमेन पे ये सर्विस चलने लग जाएगी, ठीक है जी। और ज़्यादा जानकारी के लिए मैं बता दूंगा, पर हाँ अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, बारह हज़ार मंथली बताया, पर अगर आप इसको एक साल के लिए लेते हैं, पहली बात हम आपको फर्स्ट टाइम में एक साल के लिए सर्विस नहीं देंगे। फर्स्ट मंथ की पहले आपको एक महीने के लिए सर्विस लेनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा अगर आप सेटिस्फाई हो तो then आप एक साल के लिए सर्विस ले सकते हो। एक साल के अंदर हमने फिफ्टी परसेंट ऑफ करा है। अगर बारह हज़ार के हिसाब से देखोगे तो एक लाख बीस हज़ार रुपये बनते हैं साल के, पर आपको यहाँ पर साठ हज़ार रुपये ही पे करने हैं। एंड जो आप ईयरली सर्विस लोगे इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंट है, आ, मैं थोड़ा सा लास्ट में प्लान भी दिखा दूंगा। अगर आप ईयरली सर्विस लेते हो तो साठ हज़ार प्लस आपको जीएसटी देना पड़ेगा अठारह परसेंट, तो आपको एक साल के लिए सर्विस मिल जाएगी। अच्छा, जैसे मैंने बताया अभी चार ब्रोकर ऐड है, जैसे काइट है, फिनवेशिया है, और पेपर ट्रेडिंग तो एक ब्रोकर नहीं हो तो TRADINGVIEW से चल रहा है, चार्टिंग भी एक ब्रोकर नहीं है वो उस वैसे चल रहा है, तो ये तो एक, एक फीचर हो गए। एंड मेटा क्लाउड है, मेटा क्लाउड में जितने भी M T four, M T five के FOREX ब्रोकर होते हैं, सौ डेढ़ सौ, वो सारे कनेक्ट हो जाएंगे। और M T four, M T five software तो दे ही रहा हूँ मैं इसके अंदर, मतलब ट्रेड दे रहा हूँ जिसमें विदाउट एपीआई काम होता है, और वो सब फर्स्ट आप वही करना, पर वो टेम्परेरी कब तक चले वो मैं कह नहीं सकता, क्योंकि पीछे से जिस दिन अपडेट आ गया वो सर्विस यहाँ पर बंद हो जाएगी। तो मेटा क्लाउड तो आपका चलेगा, पर आगे चल के मैं जो भी ब्रोकर ऐड करूंगा उसका आपको अलग से कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। धीरे धीरे करके इसमें ब्रोकर ऐड होते जाएंगे और आपका जो चार्ज चलेगा वही चलता रहेगा, ठीक है जी। अच्छा, नॉन रिफंडेबल है, पहले आप सोच लेना, समझ लेना, पूरी जानकारी ले लेना और उसके बाद ये सर्विस लेना। तो मैंने बताया जैसे कि आपको कि बारह हज़ार रुपये मंथली सर्विस है, ईयरली लेते हो तो साठ हज़ार रुपये पड़ेगी और प्लस जीएसटी पड़ेगा।
अब कई लोग ऐसे भी होंगे जो बारह हज़ार रुपये की सर्विस लेंगे और यूज़र को चलाएंगे, यूज़र को सर्विस अपनी देंगे। एंड जैसे आपके पचास से सौ यूज़र होते हैं तो फिर आप इस साइट को यूज़ नहीं कर पाओगे वाइट लेवल। फिर आपको अपने लिए अपनी अलग से होस्टिंग लेनी पड़ेगी, क्योंकि सर्वर इतना ज़्यादा मैनेज नहीं कर पाएगा जो हमने चीज़ें बनाई है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर आपको पूरा कोड अपने सर्वर पे डलवाना पड़ेगा और आप अपने सर्वर से चीज़ों को चलाओगे। अब उसके लिए जो होस्टिंग का जो चार्ज होता है, मिनिमम बता रहा हूँ मैं, अप्रोक्स बीस हज़ार रुपये तो कम से कम जाता ही है। ए डब्ल्यू एस पे सर्विस लोगे, एक अच्छी सर्विस, तो बीस हज़ार रुपये तो आपके होस्टिंग के लगेंगे। एंड अगर आप डेलीकेटेड, ये तो वाइट लेवल की बात कर रहा था, अगर मैं आपका सर्वर सेटअप करके दूंगा और सारी चीज़ें करके दूंगा तो उसका जो प्लान है वो मैं बता देता हूँ, बीस हज़ार रुपये मंथली है उस चीज़ का प्लान। तो अगर आप डेलीकेटेड सर्वर पे इस चीज़ को डलवाते हो, जो कि पहले मैंने आपको फर्स्ट ट्रायल लेना पड़ेगा और उसके बाद ही अ, मतलब आपको वो चीज़ें मिलेगी। तो अगर आप डेलीकेटेड सर्वर पे डलाते हो तो बीस हज़ार रुपये मंथली चार्ज है, और जो उसका ईयरली चार्ज होगा वो मैं आपको बाद में बता दूंगा, क्योंकि मेरे को अभी फ़ोन में दिख नहीं रहा। हम्म, ठीक है जी, एक मिनट में देख लेता हूँ। मंथली चार्ज बीस हज़ार रुपये है, और तो अभी मेरे को दिख नहीं रहा तो मैं उसे बता नहीं रहा, पर मैंने आपको एक अप्रोक्स बता दिया। अब अगर आप डेलीकेटेड सर्वर पे डलवाते हो और उसमें भी फिफ्टी परसेंट ऑफ है I think, जो अगर आप ईयरली प्लान लेते हो उसका डेलीकेटेड सर्वर का, पर अभी मैं आपको कहूँगा डेलीकेटेड सर्वर पर नहीं जाएं। अब तीसरे यूज़र आते हैं। तीसरे यूज़र वो हैं जो कि यूज़र को तो सर्विस देना चाहते हैं, पर वो मेरी तरह वाइट लेवल भी बेचना चाहते हैं अपनी चीज़ बना के। तो आपको ये चीज़ मिल जाएगी। और इसके लिए जो प्लान है वो ईयरली प्लान है, इसमें मंथली प्लान नहीं है। एंड इसके अंदर आपको अपना खुद का सर्वर सारी चीज़ें करनी पड़ेगी और आप वाइट लेबल सेल कर सकते हैं। इसको हमने नाम दिया रीसेल, कि आप हमारे प्रोडक्ट को रीसेल कर रहे हैं और अपने यूज़र को भी दे रहे हैं। तो इसका जो हमने ईयरली चार्ज रखा वो रखा दो लाख चालीस हज़ार रुपये प्लस जीएसटी, Yearly चार्ज है ये। तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये हमने रखा है इसका चार्ज। और मैं अभी आपको एक चीज़ बता रहा था डेलीकेट होस्टिंग वाली, जिसके अंदर आपका खुद का सर्वर होगा और हम आपके सर्वर पे पूरी सेटअप करके देंगे। आप पचास, पाँच सौ यूज़र चलाओ या पाँच लाख यूज़र चलाओ, डिपेंड टू your server. तो उसका जो मंथली चार्ज था वो वो था उसका चार्ज एक लाख बीस हज़ार ईयरली चार्ज था उसका। मंथली चार्ज उसका बीस हज़ार रुपये है और ईयरली एक लाख बीस हज़ार है। तो I hope मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी। एक बार मैं लास्ट में इसके अंदर एक स्क्रीनशॉट डाल दूंगा जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। अच्छा मैं बता दूं, ईयरली प्लान के अंदर जितने भी प्लान हैं वो उसके साथ प्लस जीएसटी ऐड होगा, आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। और जो मंथली प्लान है उसके साथ आपको कोई जीएसटी पे नहीं करना। वो जो मैं रेट प्राइस बताया आपको उसी प्राइस के अंदर जीएसटी इंक्लूड है। I hope आपको पता चल गया होगा। एंड मोर ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे कॉन्टैक्ट कर लेना। इसके अंदर आपको सेंटेक्स पेज सारी चीज़ें मिल जाएगी। अगर मैं आपको डैशबोर्ड पे ले जाऊं तो डैशबोर्ड कुछ इस तरीके का दिखेगा आपको। इसके अंदर एपीआई कुछ इधर ऐड होगी, मैं इधर चले जाता हूँ, एक मिनट मैं गलत डेमो पे आ गया था। तो एपीआई मैंने जैसे इस तरीके से ऐड कर रखी है। तो यहाँ पर अगर आपको दिख रहा होगा कि अभी इसके अंदर आपको TRADINGVIEW दिख रहा है, जो पेपर ट्रेड है, मेटा क्लाउड्स की पे ऐड हो जाएगी, सुन्नी की पे ऐड हो जाएगी, and kite by default select है, काइट की पे ऐड हो जाएगी, M T four M T five add हो जाएगा। ठीक है जी, ये टेम्परेरी है, ये मैंने बता दिया। तो अभी पांच और भी सर्विस इसमें ऐड होती जाएगी। और जैसे मैंने बताया कि आप चार्टिंग से कर सकते हो, तो चार्टिंग आप इधर देख सकते हो, ये चार्टिंग है, चार्टिंग से भी ट्रेड कर सकते हो। एंड पेपर ट्रेडिंग मैंने बता दिया है और कॉपी ट्रेडिंग मैंने बता दिया है। तो इसकी डेडिकेटेड वीडियो धीरे धीरे आती रहेंगी। बस मुझे आज आपको ये बताना था, ये सर्विस स्टार्ट हो गई है एंड जो भी इंटरेस्टेड है मुझे कांटेक्ट कर सकता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, मुझे WhatsApp कर देना, मैं कांटेक्ट कर लूँगा आपको, या अपना वॉइस मेल छोड़ देना। एंड होप uh, मैं अब आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ लास्ट में, थोड़ी देर आप स्क्रीनशॉट देख लेना। Thank you for watching this video and bye.